हेलो दोस्तों, मैं हूं सुदीपन रॉय और Medicine Sir डॉट कॉम के एक नया फ्रेश वीडियो में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को जान लेना चाहिए कि इस वीडियो में हम लोग जिस मेडिसिन के बारे में बात करेंगे वो सिर्फ एडुकेशनल पर्पस के लिए बनाया गया है। कोई भी मेडिसिन या फिर हेल्थ केयर प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने से पहले आप लोगों को अपने डॉक्टर के साथ कंसल्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी है। आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक बहुत ही ज्यादा पॉपुलर कैल्शियम सप्लीमेंट कैप्सूल के बारे में, जिसका नाम है जेमकल कैप्सूल। ये एल्केम लेबोरेटरीज लिमिटेड का एक प्रोडक्ट है। तो चलिए अब हम लोग इस कैप्सूल के कॉम्पोजिशन के बारे में जान लेते हैं। तो जेमकल कैप्सूल में रहता है एलिमेंटल कैल्शियम मतलब कि कैल्शियम कार्बोनेट 500 mg, कैल्सिट्रियोल मतलब कि विटामिन डी थ्री 250 IU यानी कि इंटरनेशनल यूनिट। उसके साथ इसमें रहता है एलिमेंटल जिंक मतलब कि जिंक सल्फेट मोनोहाइड्रेट 7.5 mg। तो चलिए अब हम लोग इस कैप्सूल के यूजेस के बारे में जान लेते हैं, मतलब इस कैप्सूल को कौन-कौन सा काम के लिए इस्तेमाल किया जाता है उसके बारे में जान लेते हैं। तो पहले हमने बताया कि इस मेडिसिन में रहता है कैल्शियम कार्बोनेट, उसके साथ साथ कैल्सिट्रियोल मतलब कि vitamin D three. Vitamin D three calcium को बॉडी में एब्जॉर्ब होने में मदद करता है। अगर आपके बॉडी में कैल्शियम deficiency के कारण मतलब कि कैल्शियम की कमी होने के कारण ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस या फिर किसी भी एक्सीडेंट के कारण हड्डी टूट चुका है या फिर हड्डी में फ्रैक्चर हो चुका है, तो उस कैल्शियम की कमी को भरपूर करने में ये कैप्सूल बहुत ही ज़्यादा मदद करता है, जिससे आपके हड्डी को मजबूती और तंदुरुस्ती मिलता है। उसके साथ कैल्शियम आपके हृदय, मांसपेशियों और नर्व सेल मतलब कि नसों को अच्छे से काम करने में भी मदद करता है। Calcium and vitamin D three के साथ इसमें रहता है जिंक। जिंक हड्डियों को स्वस्थ और तंदुरुस्त रखने में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जिंक हम लोगों के बॉडी में एक तरह का प्रोटीन सिंथेसिस को बढ़ा देता है, जो कि हड्डियों का स्वस्थ को रक्षा करने में मदद करता है। उसके साथ जिंक कमजोर और टूटे हुए हड्डियों को रीजनरेशन करने में मदद करता है, मतलब कि सुधार करने में मदद करता है। जिंक ऑस्टियोपोरोसिस में कमजोर भंगुर हड्डियों को मजबूती देने में मदद करता है। उसके साथ साथ ऑस्टियोपोरोसिस होने का रिस्क को कम करता है। जिंक मांसपेशियों और नसों के लिए भी जरूरी होता है। तो अगर हम लोग इस कैप्सूल के ओवरऑल यूजेस के बारे में बात करें, ऑस्टियोपोरोसिस, arthritis, कैल्शियम की कमी के कारण किसी भी तरह का हड्डियों, मांसपेशियों और नसों का विकार को कम करने के लिए ये मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। एक्सीडेंट या फिर किसी भी कारण हड्डियों में फ्रैक्चर और डैमेज को रिकवरी करने में ये बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। तो चलिए अब हम लोग इस कैप्सूल के Side effects के बारे में जान लेते हैं। कॉमनली इस कैप्सूल का कोई भी Side effects नहीं दिखाई देता, लेकिन किसी किसी पेशेंट में इसे इस्तेमाल करने से एलर्जिक रिएक्शन जैसे कि जी मिचलाना, उल्टी आना या फिर दस्त जैसा लक्षण दिखाई दे सकता है। तो ऐसे केस में इसे इस्तेमाल करना बंद करके अपने डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं इस कैप्सूल के वार्निंग्स के बारे में। अगर आप प्रेग्नेंट है तो इसे इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। अगर आपको hyper calcaemia, hyper calciuria, hyper vitaminosis D जैसा कोई भी कंडीशन है तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट किए बिना इसे उपयोग ना करें। इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप लोग और एक कैल्शियम सप्लीमेंट के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो ये वाला वीडियो आप लोग देख सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग बात किए हैं bio D three max capsule के बारे में, जिसका लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दोस्तों, अगर आप लोग आयुर्वेदिक प्रोडक्ट या फिर आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हम लोग Ayurvedalogy नाम का एक नया चैनल लॉन्च किया है, जिसका लिंक भी आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस मेडिसिन के बारे में और भी ज़्यादा जानकारी लेने के लिए आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Medicine Sir नाम का एक लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाके क्लिक करके इस मेडिसिन के बारे में और भी ज़्यादा डिटेल में आप लोग जान सकते हैं। और अल्टीमेटली इस वीडियो को ख़त्म करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट के साथ ज़रूर कंसल्ट करें, फिर आप इस मेडिसिन को इस्तेमाल करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो तो वो हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। उसके साथ साथ इस वीडियो को शेयर करें उन लोगों के साथ जिसको इस मेडिसिन के बारे में जानकारी लेना जरूरी है। साथ साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे इंपॉर्टेंट हेल्थ और मेडिसिन रिलेटेड वीडियोस के लिए। Thank you very much for watching, bye.